नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Defence Agency में। दोस्तों, डिफेंस के क्षेत्र में एक और बड़ी उपलब्धि भारत ने हासिल की है। दोस्तों, भारत की स्वदेशी रूप से विकसित धनुष आर्टलरी गन ने अपने सभी ट्रायल पूरे कर लिए हैं। दोस्तों, भारतीय धनुष आर्टलरी गन बहुत घातक है और इसे जल्द ही भारतीय सेना में शामिल कर लिया जाएगा। दोस्तों, भारतीय सेना जल्दी 114 की संख्या में धनुष की खरीद करेगी। आपको बता दूं कि 2019 में 6 तोपों की पहली खेप भारतीय सेना को दी गई थी, जो टेस्ट के दौरान तोप का बैरल फट गया था, जिसके बाद इसकी खरीद प्रक्रिया रोक दी गई थी। दोस्तों, अब 8 मार्च को पोखरण में इसके सभी ट्रायल टेस्ट सफल रहे हैं। धनुष गन की 2 यूनिट ने प्रत्येक ने 90 राउंड फायर किए। दोस्तों, धनुष को पुराने बोफोर्स की रेंज में 27 किलोमीटर से बढ़ाकर 38 किलोमीटर स्ट्राइक रेंज के लिए विकसित किया गया। दोस्तों, इसमें 155 मिलीमीटर उनतालीस कैलिबर बैरल है। दोस्तों, इसकी फायरिंग की बात की जाए तो 15 सेकंड में 3 राउंड फायर करता है और तीर फायरिंग की बात की जाए तो 3 मिनट में 15 फायर कर सकता है। दोस्तों, यह लगातार 1 घंटे में 45 फायर कर सकता है। दोस्तों, धनुष का वजन 13 टन है। पूरे परीक्षण के दौरान 5500 से अधिक फायरिंग किए गए थे। दोस्तों, धनुष तोप बोफोर्स एफ एच सेवेंटी सेवन से अधिक सटीकता से हमला करती है। दोस्तों, धनुष आर्टलरी गन की प्रत्येक यूनिट की कीमत 14 करोड़ रुपए है और इस पर 6 से 8 क्रू मेंबर की जरूरत होती है। दोस्तों, यह 3 डिग्री से लेकर 70 डिग्री रेगुलेटर तक फायर करती है। दोस्तों, इसमें इलेक्ट्रो रियोलॉजिकल सिस्टम लगा है जो फायर करने के बाद अपनी लोकेशन बदल लेता है, जिससे दुश्मन देश को गन की लोकेशन न पता लग सके। दोस्तों, इसका निर्माण जबलपुर फैक्ट्री में चल रहा है। दोस्तों, युद्ध क्षेत्र में इसकी आगे बढ़ने की स्पीड 30 किलोमीटर प्रति घंटा है। दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।